हेलो फ्रेंड्स, होपफुली आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो एग्जाम्पल टू, दूसरा एग्जाम्पल लिमिट्स पे मैंने होमवर्क दिया था और होपफुली आपने ट्राई भी किया होगा। आपकी तरफ से उतना रिस्पॉन्स तो नहीं आया, मैंने बोला था सॉल्व करिएगा, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट के थ्रू बताइएगा। हालांकि यहाँ पे देखिए बहुत इजी ये क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चंस में ऑब्वियस ही बात है, जब लिमिट आप निकालते हैं ना, तो जिस पॉइंट पे लिमिट है और फंक्शन के डेफिनेशन में नॉट इक्वल टू दैट, उसी पॉइंट पे, मतलब ये जो फंक्शन का डेफिनेशन है जेड स्क्वायर ही आप लेते हैं, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले जो जेड जीरो था ना, वो क्या है, जो पॉइंट, देखिए ये पॉइंट मेरा आई पे निकाल रहा है, मतलब जीरो प्लस क्या आई। तो यहां से जो वो ऑर्डर्ड पेयर आप बनाते थे ना, x zero comma y zero, sorry, जिस पे लिमिट निकालते थे, याद करिए, जिस पे लिमिट निकालते थे तो वो रियल पार्ट होता था इस पॉइंट जेड जीरो का, रियल पार्ट मेरा जीरो है, और इमेजिनरी पार्ट होता था ये मेरा वन है। अब यहां पे आते हैं जो w equal to F Z आप लेंगे, वो क्या लेंगे, ऑब्वियस ही बात है आपको लेना क्या है, जेड स्क्वायर। और अगर जेड को मैं x प्लस आई वाई लूं तो जेड स्क्वायर मेरा क्या होगा, ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं, तो x square minus y square plus I times two x y, ठीक है, ये मैं जेड की वैल्यू लूंगा। तो यहां से इतना पोर्शन तो मेरा यू हो गया, ये जो मेरा पोर्शन है दिस इज यू, और इतना जो पोर्शन है वो मेरा क्या है, v, ठीक है ना, ये मेरा क्या है, v। क्लियर। तो अब आपको क्या करना है, जिस पॉइंट पे लिमिट निकालना है उस पॉइंट पे पूरा आपका प्रोसेस पता है। मैं u और v का उस पॉइंट पे लिमिट, साइमल्टेनियस लिमिट ना। अब यहाँ पे देखिए एक्स जीरो वाई जीरो ये है, तो अब मैं क्या करूंगा, u का पहले निकालूंगा। So now limit x y, simultaneous limit x y tends to x zero y zero, ये क्या है जीरो कॉमा वन, और यहाँ पे u ना, u x y. So this is equal to limit x y tends to zero comma one, और चलिए ये मेरा क्या है x square minus y square. अब आप जरूर लिखिएगा नीचे यूजिंग पोलर कोऑर्डिनेट्स, मैं यहीं पे लिख देता हूँ एक्स की वैल्यू क्या होगी, ये देखिए मेरा जीरो है तो जीरो प्लस आर cos theta और y की वैल्यू b, b के प्लेस पे देखिए ये लिमिट ये वन है तो one plus r sine theta. अब यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि एज r को मैं जीरो की तरफ ले जाऊँगा ना तो एक्स वाई अपने करस्पॉन्डिंग लिमिट्स जीरो और वन पे टेंड करेंगे फॉर एवरी थीटा। यहाँ पे ये जरूर लिखिएगा, थीटा पे ये डिपेंड नहीं करता है, ठीक है ना। मैं कुछ भी थीटा लूँगा ये करस्पॉन्डिंग लिमिट्स पे जाएँगे। पोलर फॉर्म में चेंज कर दीजिए तो ये मेरी साइमल्टेनियस या डबल लिमिट जो है मेरी सिंगल लिमिट में बदल गई, limit r tends to zero, x की प्लेस पे ये रखेंगे मतलब आर कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा r square cos square theta minus, यहाँ पे आप लिखेंगे y के प्लेस पे one plus r sine theta इसका होल स्क्वायर। अब अल्टीमेट देखें ना, ये पॉलिनोमियल फंक्शन है तो direct r equal to zero रख दीजिए, या इसको सिंप्लीफाई करके भी रखेंगे तो भी वही चीजें आएँगी, तो डायरेक्ट जीरो रखेंगे तो ये मेरा जीरो हो जाएगा और यहाँ से माइनस वन आ जाएगा, ये, ये तो जीरो है ही, ये जीरो हो जाएगा ना, आर की जगह जीरो रखेंगे तो अल्टीमेट मेरा क्या आ गया फ्रेंड्स, माइनस वन। तो you zero जो है मेरा, ये इसी को मैं क्या बोल रहा था, you zero, ठीक है ना। अब आता हूं जरा v के लिए, we zero निकालना, तो simultaneous limit x y tends to zero comma one v x y, ठीक है ना, मतलब इमेजिनरी पार्ट उस फंक्शन का, तो x y tends to zero comma one और v मेरा क्या है देखिए टू एक्स वाई ना, टू एक्स वाई। अब सेम चूँकि लिमिट सेम है, पोलर फॉर्म यही आएगा, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, पोलर फॉर्म जब यूज करेंगे so limit r tends to zero to x की प्लेस पे मुझे क्या रखना है, आर कॉस थीटा, ध्यान दीजिए, तो यहाँ पे आर कॉस थीटा और y की प्लेस पे क्या रखना है, ध्यान दीजिएगा, one plus r sine theta, तो one plus r sine theta. Again ये being polynomial r equal to zero रखेंगे, यही पे जीरो रखेंगे तो पूरा जीरो ओवरऑल सबके सब जीरो हो गया। इसको मैं क्या बोलता था, ये मेरा क्या है we zero, ठीक है ना। So by theorem, by theorem limit, uh, z tends to I, यही आपको निकालना था। देखिए limit z tends to I, यही आपका क्वेश्चन दिया था। एफ जेड मेरा क्या हो जाएगा, so this f z this is equal to मेरा क्या होगा, u zero plus I v zero. Theorem यही था ना, you zero निकालिए और you zero मेरा क्या है minus one plus I times v zero मेरा zero, that means minus one. तो यहाँ से क्या मिला आपको कि जो मेरी लिमिट आई गिवन क्वेश्चन का वो मेरा क्या आया माइनस वन।
मैं समझा पाया कि नहीं फ्रेंड्स, प्लीज बोलिएगा। तो दूसरा एग्जाम्पल भी बहुत इजी था। तो ये थ्योरम का एप्लीकेशन कितना जबरदस्त है अब आपको समझ में आ रहा होगा। और हम limit of function of two variable जो सीखे थे पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करके निकालना, बस। अब देखिए ये जो कॉन्सेप्ट आपने सीखा है इसको मैंने क्यों टू एग्जाम्पल्स में बहुत फोर्स करके या जोर दे के आपको मैं सिखाने की कोशिश किया, क्यों? क्योंकि ये जो है आपका एनालिटिक फंक्शंस में भी, खास करके डिफरेंशिएबिलिटी में भी ये कॉन्सेप्ट यूज होगा, ठीक है ना। तो लिमिट्स हमने खत्म किया। अब आते हैं कॉन्टिन्यूटी। कॉन्टिन्यूटी का बहुत आसान है, इसलिए मैं इसको यहीं पे एक लाइन में करूंगा ताकि कॉन्टिन्यूटी ना, किसी पॉइंट पे कॉन्टिन्यूटी, तो ये लिंक करिए या याद करिए जरा, आ, जो हम रियल फंक्शन की भी बात करते थे, अगर from A to B, F from A to B real function था, तो जिस पॉइंट पे कॉन्टिन्यूटी की बात करते हैं ना, वो पॉइंट फंक्शन के डोमेन में होना चाहिए। That means क्या हुआ कि यहाँ पे अगर कॉन्टिन्यूटी की बात करेंगे तो लिमिट के डिफिनीशन में डिलीटेड नेबरहुड ले रहे थे ना, देखिए डिलीटेड नेबरहुड, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। जिस पॉइंट पे कॉन्टिन्यूटी की बात करेंगे उस पॉइंट पे फंक्शन का, फंक्शन को जो है ना डिफाइंड होना पड़ेगा। मैं समझा पाया कि नहीं फ्रेंड्स? तो कॉन्टिन्यूटी में मैं बहुत कुछ तो आ, मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है ना, बस डिफिनीशन, क्योंकि कॉन्टिन्यूटी इजी है, लिमिट निकाल लिए वही अप्रोच रहेगा, उस पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू के इक्वल हो जाना चाहिए। तो डिफिनीशन बहुत आसान है, एग्जाम्पल भी यहीं पे कर देता हूं। तो क्या है, अब फंक्शन, मैं डिफिनीशन फटाफट लिखता हूं। अब function w is equal to f z, w is equal to f z, f z, ठीक है ना, is continuous, is continuous at, मैं देखिए z zero बोल रहा हूं पॉइंट, और ये पॉइंट उसके डोमेन में होगा, z this if, if simple सा एक लाइन का condition, if limit z tends to z zero f z, ये लिमिट एग्जिस्ट करे, पहली चीज ये मैं लिख देता हूं, एग्जिस्ट करे और इसी पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू के इक्वल हो, रियल फंक्शन में हम लोग यही करते थे, ठीक है ना। तो इस डिफिनीशन को ही बस याद करिए। हाँ, अगर आ, आपका इप्सिलॉन डेल्टा की बात करेगा, ठीक है ना, तो यहाँ पे सीधी सी बात है, क्योंकि इस पॉइंट पे भी फंक्शन डिफाइंड है, तो आप सीधे सीधे कैसे लिखेंगे कि कोई भी इप्सिलॉन आप लीजिए, for epsilon greater than zero there exist delta greater than zero such that mod of f z minus f of z zero, ठीक है ना, this is less than epsilon whenever व्हेनेवर, ये देखिए z minus z zero is less than delta. अब देखिए लिमिट में ये लिखते थे, मतलब डिलीटेड नेबरहुड, z zero पे कोई फंक्शन जरूरी नहीं था कि वो डिफाइंड हो, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होता, बस ये condition, that means z zero पे फंक्शन को डिफाइंड होना जरूरी है। तो ये डिफिनीशन होता है, मैंने इसको भी बता दिया, लेकिन ठीक है आप बुक से देख के अगर ऐसा डिफिनीशन आपके एग्जाम में आता हो तो आप लिख लीजिएगा, मैंने यहाँ पे बता भी दिया। लेकिन एक्चुअल जो है मेरा न्यूमेरिकल्स पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादातर न्यूमेरिकल ही पूछते हैं, तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल मैं कर देता हूँ, और ये एग्जाम्पल जो है यही वाला रहा, कहाँ गया देखिए, यही जस्ट अभी जो एग्जाम्पल किया, मैं सेम फंक्शन डिफाइन किया और इस फंक्शन क्या ये कॉन्टिन्यूअस होगा, मैं आपसे पूछता हूं कि ये जो फंक्शन डिफाइंड है क्या ये कॉन्टिन्यूअस होगा, किस पे, z is equal to I पे। तो यहाँ पे देखिए लिमिट मैंने निकाला था, limit z tends to I f z, इसकी वैल्यू मेरी आई थी माइनस वन, लेकिन z is equal to I पे जो, जो पॉइंट है ना उस पे फंक्शन की वैल्यू क्या है, तो ये फंक्शन की वैल्यू जीरो है, ध्यान दीजिए, सो दिस इज जीरो, मतलब समझ में आ रहा है कि नहीं। तो ये नॉट इक्वल टू किसके है, इस पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू जो मैंने निकाला ना उसके इक्वल नहीं है। तो इस डिफिनीशन से लिमिट एग्जिस्ट करती है ये है, लेकिन उस पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू जीरो दिया हुआ है फंक्शन के डिफिनीशन में, देखिए यहाँ पे, तो दैट मीन्स क्या हुआ, फंक्शन कॉन्टिन्यूअस नहीं हुआ। तो this will imply f z is not continuous, continuous at z is equal to I, ठीक है ना। तो इस तरीके से एक दो एग्जांपल्स अगर मिले तो आप कर लीजिएगा। कॉन्टिन्यूटी का मुझे कोई टेंशन नहीं है क्योंकि कॉन्टिन्यूटी बहुत आसान होता है, लिमिट मेन था, इस पे हमने ज़्यादा फोकस किया। यहाँ पे कॉन्टिन्यूटी का ये डेफिनेशन और इप्सिलॉन डेल्टा वाला भी डेफिनेशन मैंने आपको बताया, जस्ट इरेज कर दिया, बुक से देख के आप लिख लेंगे, और एक एग्जाम्पल कर दिया। अब मेन जो मोटिव है जहां से क्वेश्चन अब शुरू होंगे और वो क्या है, डेरिवेटिव्स ना, डेरिवेटिव्स। तो या तो डेरिवेटिव से क्वेश्चन आता है या फिर ऑब्वियस सी बात है एनालिटिक फंक्शंस की बात करें तो डिफरेंशिएबिलिटी जब भी आएगा तो क्वेश्चन लिंक करते हैं लॉन्ग आंसर में कि दिखाओ कि वो कॉन्टिन्यूअस है उस पॉइंट पे बट डिफरेंशिएबल नहीं है, या इस तरीके से क्वेश्चंस बनाते हैं। तो डेरिवेटिव्स का मेन कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे डिफरेंशिएबिलिटी बिल्कुल उसी तरीके से जैसे रियल फंक्शन में किया था हमने, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि रियल फंक्शन का जो डिफिनीशन था डिफरेंशिएबिलिटी का प्लीज देख के आए, ताकि जब हम इसको करें तो बहुत आराम से आपके पास पहुंच पाए। अगर मेरा एफर्ट आपके पास पहुंच पाया होगा, वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा, चैनल पे अगर नए होंगे सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें friends. Thank you, thank you so much for watching my videos.